हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं आपके लिए एक और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और आज के वीडियो का टॉपिक है ICICI bank loan against property. तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हम ऑलमोस्ट सभी कमर्शियल बैंक्स की, चाहे वो प्राइवेट हो या पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो, जिनको आप गवर्नमेंट बैंक भी कहते हैं, उनकी loan against property schemes पे वीडियोस बना चुके हैं। इसके अलावा loan against property rentals, अपनी property में जो रेंट रिसीव करते हैं उसके अगेंस्ट में जो लोन मिलता है, उसके अलावा personal loans, loan against pension, gold loans, two wheelers, commercial vehicle, personal vehicle, education, home loan. दोस्तों ऑलमोस्ट हर तरह की लोन स्कीम पे आपको हमारे चैनल पे अलग से Playlists मिल जाएंगी, जो कि हम रेगुलर अपडेट करते रहते हैं। तो आप इनमें से कोई भी लोन लेने की सोचे तो एक बार इन वीडियोस को जरूर देख लें, ताकि आप इनमें से जो बेस्ट स्कीम है वो चूज कर पाएं। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप icici bank से कैसे loan against property ले सकते हैं, क्या कंप्लीट प्रोसीजर रहेगा। ये कंप्लीट जानकारी आपको हिंदी में मैं स्टेप टू स्टेप दूंगा। आप पूरा वीडियो एंड तक देखें ताकि आप इसका स्कीम का लाभ उठा सकें। उसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन आपसे ली जाएगी, क्या interst rate आपको चार्ज किया जाएगा, कितना maximum loan आपको मिलेगा और क्या-क्या आपसे चार्जेस लिए जाएंगे। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका टेकी पंडित में, और जुड़े रहिए हमारे साथ और भी ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारे आज के टॉपिक के साथ, ICICI bank loan against property. तो loan against property आप किसी भी बैंक से लें, पर्पस सेम ही रहता है। इसमें आप कोई भी अपनी पर्सनल रिक्वायरमेंट के लिए, प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, किसी भी नीड को पूरा करने के लिए, और ये लॉन्ग टर्म लोन रहता है, इसमें आप कोई भी अपनी ज़रूरत पूरा करने के लिए आप इसमें लोन ले सकते हैं। तो आपकी रिक्वायरमेंट कोई भी हो सकती है, मैरिज के लिए हो सकती है या एजुकेशन के लिए हो जे-, हो सकती है, कोई मेडिकल रिक्वायरमेंट हो सकती है, कोई ट्रैवल रिक्वायरमेंट हो सकती है, हॉलीडे के लिए हो सकती है, या कोई बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म आपको वर्किंग कैपिटल चाहिए, या कोई इक्विपमेंट या कोई मशीनरी परचेज करना चाहते हैं, तो अपने किसी भी अपनी लेजिटिमेट नीड को पूरा करने के लिए आप इस लोन स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। ये एक personal loan की तरह ही काम करती है, लेकिन इसमें टेनर जो है वो पीरियड जो है रिपेमेंट का काफ़ी लंबा रहता है और बोरोवर को काफ़ी टाइम मिल जाता है ईजिली अपने लोन को रिपे करने के लिए, और लॉन्गर पीरियड के ता-, कारण आपकी ईएमआई भी थोड़ी कम रहती है और ईएमआई का बर्डन थोड़ा कम रहता है।
इस लोन को अप्लाई करने के अगर आप icici bank से ये लोन लेना चाहते हैं तो दो तरीके हैं अप्लाई करने के। एक तो आप ऑफलाइन ब्रांच में जाके अप्लाई कर सकते हैं, दूसरा आप स्क्रीन अपने लिंक जो है अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं टॉप में रेड कलर में, तो उस लिंक पे आप विजिट करेंगे तो नीचे जो पेज आ रहा है वो आपके पास ओपन होके आ जाएगा। आपको अपनी सिंपल पर्सनल डिटेल्स भरनी है, कुछ भी इसमें एक्सेप्शनल आपसे पूछा नहीं जाएगा। तो आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स भरनी है और सबमिट कर देना है और बैंक आपसे खुद कांटेक्ट करेगा, आपके कन्वीनियंट टाइम पे आपसे मीटिंग की जाएगी और आपसे डॉक्यूमेंटेशन ली जाएगी और आपका लोन प्रोसेस कर दिया जाएगा। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, इसमें कुछ भी समझाने जैसा नहीं है। तो चलते हैं इसके प्रोसेस पे। तो eligibility criteria क्या रहेगा, तो चाहे आप ऑनलाइन अप्लाई करें या ऑफलाइन अप्लाई करें, eligibility criteria, loan amount, interest rate, सब चीज़ें सेम रहेंगी। तो eligibility criteria क्या है, कोई भी सैलरीड, चाहे वो कहीं से भी सैलरी ले रहे हैं, गवर्नमेंट से, सेमी गवर्नमेंट से या किसी प्राइवेट कंपनी से, बिजनेसमैन या कोई सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, प्रोफेशनल्स हैं जैसे कि doctors, engineers, architects, chartered accountants या कोई भी बिजनेस, स्मॉल बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, तो हर तरीके के प्रोफेशन से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप इस लोन स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। शर्त बस है कि आपके पास property होनी चाहिए मॉर्टगेज करने के लिए, क्योंकि आपको जो लोन दिया जाएगा वो आपकी property के अगेंस्ट में, आपकी property एज ए security रखी जाएगी, बट आपका कुछ रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए, तभी आप इस लोन स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। अगर आपका कोई regular source of income with valid proof नहीं है तो आप इस लोन स्कीम का लाभ नहीं उठा पाएंगे, क्योंकि इसमें जो आपको लोन दिया जाएगा उसका रीपेमेंट आपकी रेगुलर इनकम से ही होगा। आपकी सैलरी या आपसे प्रोफेशन से, जो जिस भी प्रोफेशन से आप बिलोंग करते हैं उससे जो भी आपकी इनकम आ रही है उसी से आपको ईएमआई भरनी है। और इसके अलावा अगर आपके पास property है और property पर रेंट ले रहे हैं और आपके पास कोई प्रॉपर इनकम प्रूफ नहीं है तो आप loan against property रेंट ले सकते हैं। उसमें आपका इनकम प्रूफ नहीं चाहिए, क्योंकि उसमें आपका जो रेंट रिसीव हो रहा है वही आपका इनकम प्रूफ कंसीडर कर लिया जाएगा। बट अगर आप loan against property ले रहे हैं, वो property आप खुद यूज़ कर रहे हैं, रेंट अगर आप रेंट पे यूज़ कर दी है property तब भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप आपको loan against property चाहिए तो आपका लोन एक रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम ज़रूर होना चाहिए। और एज जो है वो मिनिमम 25 इयर्स है और मैक्सिमम 65 इयर्स है। डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या ली जाएगी आपसे, तो केवाईसी सबसे पहले, कोई भी कस्टमर अगर कोई भी लोन लेना चाहता है तो सबसे पहले कस्टमर का केवाईसी लिया जाता है। और केवाईसी में आपका एड्रेस प्रूफ, एड्रेस प्रूफ में आप दे सकते हैं passport, bank passbook, piped gas connection bill, electricity bill, telephone bill या वाटर कनेक्शन बिल। उसके अलावा आपका आईडी प्रूफ में आप दे सकते हैं PAN card, driving licence, voter card, तो कोई भी प्रॉपर वैलिड आईडी प्रूफ दे दे सकते हैं। उसके बाद में अगर आप बिजनेस प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं तो आपको बिजनेस का कोई प्रूफ देना होगा। और उसके अलावा बैंक स्टेटमेंट्स, चाहे आप किसी भी प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं, आपकी जो बैंक स्टेटमेंट जिस भी बैंक में अगर आप बिजनेस में हैं तो अपने बिजनेस अकाउंट की स्टेटमेंट दीजिए, अगर आप सैलरीड हैं तो सैलरी अकाउंट की आपको स्टेटमेंट देनी होगी।
उसके अलावा इनकम प्रूफ देना होगा, ये डिपेंड करेगा कि आप किस प्रोफेशन से बिलोंग करते हैं। अगर आपका प्रोफेशन, अगर आप सैलरीड हैं तो आपकी लेटेस्ट जो तीन सैलरी स्लिप्स होंगी वही आपका इनकम प्रूफ होगा। बट अगर आप किसी और प्रोफेशन में हैं, किसी और बिजनेस में हैं, तो आपकी जो इनकम टैक्स रिटर्न्स होंगी वही आपका इनकम प्रूफ कंसीडर किया जाएगा। एटलीस्ट आपको दो से तीन साल की इनकम टैक्स रिटर्न्स देनी होंगी एज योर इनकम प्रूफ, तो उस पर जो भी इनकम होगी वो आपका इनकम प्रूफ कंसीडर कर लिया जाएगा। उसके अलावा आपको property की डॉक्यूमेंटेशन देनी होगी, अप्रूव्ड मैप का प्लान, अप्रूव्ड प्लान की कॉपी और टाइटल डीड के डॉक्यूमेंट्स। तो लोन क्वांटम कितना रहेगा? तो कम से कम टेन लाख रुपीस है इस स्कीम में और मैक्सिमम फाइव करोड़। तो टेन लाख से फाइव करोड़ के बीच में कुछ भी आपको मिल सकता है। और आपकी property की जो वैल्यू है उसका सेवेंटी परसेंट ही आपको एज लोन दिया जाएगा। तो फॉर एग्जांपल अगर आपकी सौ करोड़ की property है तो आप सत्तर लाख, सत्तर लाख से सॉरी एक करोड़ की property है तो सत्तर लाख से ज़्यादा आपको लोन नहीं मिलेगा। बट वो सत्तर लाख भी डिपेंड करेगा कि आपकी उतनी रिपेमेंट कैपेसिटी यानी कि वापस देने की क्षमता है या नहीं, उसको असेस करने के बाद ही आपको उतना लोन दिया जाएगा। क्योंकि ये लोन खाली आपकी property की वैल्यू पे नहीं मिल रहा है, ये आपकी रेगुलर इनकम को देख के दिया जा रहा है। हाँ, उसके बाद में जो लोन किया जाएगा उसको 90% पार्ट आप एज ओवरड्राफ्ट ले सकते हैं, 10% एज टर्म लोन ही रहेगा। और ओवरड्राफ्ट का क्या फायदा है, वो एक तरह से सीसी की तरह काम करता है, वो एज एंड when required, जैसे आपको ज़रूरत है तब आप निकलवा सकते हैं, और जब आप ड्रॉ करेंगे तभी आपको interst charge होगा, अदरवाइज आपको कोई भी interst charge नहीं किया जाएगा। बट अगर आप term loan as a term loan पूरा लेते हैं तो आपको सेम डे से ही इंटरेस्ट स्टार्ट कर दिया जाता है। और मैक्सिमम क्वांटम जो आपको मिलेगा, बट इस स्कीम का मैक्सिमम क्वांटम फाइव करोड़ है, बट जो आपको मिलेगा वो डिपेंड करेगा आपकी रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम पे भी, आपकी अर्निंग कितनी है, उसी से बैंक आपका ईएमआई लेगा। क्योंकि बैंक का आपकी property जो ले रहा है वह एज ए security ले रहा है, बैंक को आपकी property सेल करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, बैंक चाहता है उसको अपनी ईएमआई इजीली आपके इनकम से मिल जाए। interst rate क्या चार्ज कर रहा है icici bank आपसे? तो अगर आप 50 लाख तक का लोन ले रहे हैं अंदर प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग तो 9% है, नॉन प्रायोरिटी सेक्टर है तो 9.10% है। तो प्रायोरिटी सेक्टर और नॉन प्रायोरिटी सेक्टर अगर इस पे हम डिवाइड करेंगे तो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो प्रायोरिटी सेक्टर में आप मोटा मोटा अगर एग्रीकल्चर है तो वो प्रायोरिटी में आता है, अगर आप किसी एमएसएमई में है तो वो प्रायोरिटी में आता है, अदरवाइज नॉर्मल अगर अपनी पर्सनल यूज़ के लिए कुछ ले रहे हैं तो वो नॉन प्रायोरिटी में आता है। तो 50 लाख तक का अगर आप लोन है तो 9% आपसे चार्ज किया जाएगा अगर प्रायोरिटी सेक्टर में है, अगर नॉन प्रायोरिटी सेक्टर में है तो 9.10%। 50 लाख से लेके 1 करोड़ तक अगर आपका लोन है तो 8.95% प्रायोरिटी में और 9.05% नॉन प्रायोरिटी में। और अगर आपका लोन जो है 1 करोड़ से ऊपर का है तो 8.90% प्रायोरिटी सेक्टर में और 9% है नॉन प्रायोरिटी सेक्टर में। तो ये जो interst rate है ये अभी के प्रेजेंट रेट्स हैं। अब जब भी लोन लें, लेटेस्ट रेट्स जो हैं बैंक की वेबसाइट से कंफर्म कर लें या बैंक में विजिट करके आप ये रेट्स पूछ सकते हैं। तो ये रेट्स ये हैं कभी सेम नहीं रहते हैं, ये हमेशा चेंज होते रहते हैं। आप लेटेस्ट रेट्स के लिए बैंक की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। तो लोन रीपेमेंट का क्या रहेगा? तो आपको जो लोन दिया जा रहा है आप उसको कितनी देर में चुका सकते हैं? तो मैक्सिमम पीरियड आपको जो दिया जा रहा है वो 15 इयर्स का है। तो 15 इंटू ट्वेल्व कर लीजिए, आपको उतनी ई एम आई देनी पड़ेंगी। लगभग 180 किश्तें बनेंगी, तो 180 किश्तों में आपको ये लोन चुकाना होगा। ये मैक्सिमम पीरियड है, इससे कम में आप चुका सकते हैं, जब भी आप चाहें इस लोन को चुका सकते हैं, जब भी आपके पास पैसे हों। बट मैक्सिमम पीरियड आपको दिया जाएगा 15 साल का। तो लोन की security के लिए बैंक क्या करेगा, आपकी property वो जैसी भी है, चाहे वो कमर्शियल है या रेजिडेंशियल है, जैसी भी property है उसको आप मॉर्टगेज कर सकते हैं। आपकी मॉर्टगेज होगी और आपके जो टाइटल डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो बैंक के पास रहेंगे, तब तक रहेंगे जब तक कि आप पूरा लोन रिपे नहीं कर देते। जब आप लोन रिपे कर देंगे तो आप सेफली बैंक आपको आपके डॉक्यूमेंट्स लौटा देगा और आपकी property फ्री हो जाएगी। बट जो property आप बैंक को दे रहे हैं उस पर किसी तरह के कोई एनकम्बरेंसेस नहीं होने चाहिए, उस पर ऑलरेडी कोई लोन नहीं होना चाहिए, उस पर कोई लीगल केस नहीं होना चाहिए, वो एग्रीकल्चरल लैंड नहीं होनी चाहिए, वो property कमर्शियल या रेजिडेंशियल होनी चाहिए, फ्री फ्रॉम एनी एनकम्बरेंसेस, और आपका टाइटल एकदम क्लियर होना चाहिए, आपकी ओनरशिप एकदम क्लियर होनी चाहिए। और एक चीज़ और, आपके property के अगर और भी लोग ओनर हैं, आपके साथ में को ओनर हैं, उनको आप एज को एप्लीकेंट ऐड कर सकते हैं। और अगर आप property आप अपनी property पे या अपने रिलेटिव्स की property पे ही ले सकते हैं, अपने किसी फ्रेंड या किसी और के property पे आप ये थर्ड पार्टी की property पे आप ये लोन स्कीम नहीं अवेल कर सकते। तो चार्जेस क्या-क्या लेगा बैंक आपसे? एक तो लोन प्रोसेसिंग चार्जेस रहेंगे, वो 1% of the loan amount plus applicable taxes, CIBIL report 50 rupees plus applicable taxes, administrative charges 5000 plus applicable taxes which is और 2.25% whichever is lower. ये कुछ और चार्जेस हैं जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इसके अलावा कुछ और चार्जेस होते हैं जो कस्टमर को बेयर करने पड़ते हैं loan against property के केस में। सबसे पहला होता है आपकी property की वैल्यूएशन। जो आपकी property की वैल्यू कैसे असेस होगी, ना ये आपके कहने से होगी ना किसी और के। property की जो वैल्यू असेस करेगा वो property बैंक का वैल्यूअर होगा, वो property को देखेगा, property की मेजरमेंट करेगा और करंट वैल्यू वो इंजीनियर ही होता है और वो करंट वैल्यू property के देगा और उसी वैल्यू को कंसिडर करके बैंक आपके लोन को बैंक आपको लोन देगा। उसके अलावा बैंक अपने पहले बैंक का एक पैनल लॉयर रहता है, उससे वैल्यूएशन property की ली जाती है, वैल्यूअर से वैल्यूएशन ली जाती है और पैनल लॉयर से लीगल ओपिनियन लिया जाता है। और इनके दोनों के चार्जेस होते हैं, पैनल लॉयर के अलग, वैल्यूअर के अलग चार्जेस होते हैं, लॉयर के अलग चार्जेस होते हैं और ये दोनों चार्जेस कस्टमर को बेयर करने पड़ते हैं। उसके अलावा कस्टमर को property का इंश्योरेंस भी करवाना पड़ता है against any theft, sorry against any damage, fire या किसी और तरीके के डैमेज को। और property को ड्यूरिंग द लोन कस्टमर को ही मेंटेन रखना है, बैंक को उसको मेंटेन नहीं रखना है, तो उसका property को मेंटेनेंस भी कस्टमर को ही करना है। तो ये कुछ चार्जेस थे। तो ये था icicici bank loan against property. तो कैसा लगा दोस्तों आपको आज का ये वीडियो? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching.